नमस्कार दोस्तों, welcome to GK tricks. इस वीडियो पर हम rpsc 1st grade exams के लिए जो हमारी सीरीज चल रही है पेपर फर्स्ट में हिस्ट्री वाले पोर्शन से, उसको हम आगे बढ़ाते हैं। मौर्य काल हमने कंप्लीट कर लिया है, गुप्त काल से संबंधित ये हमारा सेकंड वीडियो है। अगर आपने जितना भी मैटर मैंने आपको ये प्रोवाइड कराया है, अगर इसको आपने नहीं लिखा है तो थोड़ा बहुत समय ज़रूर लगेगा, अधिक समय नहीं लगेगा, लगभग आधे घंटे या एक घंटे का समय आपको लगेगा। सारे वीडियो में जितने भी क्वेश्चन है आप लिख पाएंगे और लिखने के बाद में आपको बार बार इनका रिवीजन करना है, तभी आपको इनका बेनिफिट मिलेगा। और ये ऑथेंटिक मैटर है RBSE की पुस्तकों से, तो आपको निश्चित ही फ़ायदा होगा आपके एग्जाम में। चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। अशोक द्वारा निर्मित धमेक स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त, कुमार देवी या फिर शीला देवी। देखिए यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा अशोक द्वारा निर्मित धमेक स्तूप का यहाँ पर पुनर्निर्माण होगा, पुनर्निर्माण करवाया गया था कुमार देवी के द्वारा, क्योंकि निर्माण तो अशोक ने करवा दिया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ये धमेक स्तूप है यहाँ पर ये दे रखा है, ये कहाँ पर है? तो सारनाथ यूपी में है। तो देखिए आप यहाँ पर जो आपको ये नीचे वाला पार्ट दिख रहा है ये तो मूल रूप का है जो कि अशोक द्वारा निर्मित है। इसके जो ऊपर का ये पार्ट है ये बाद में कुमार देवी ने बनाया था जब गुप्तों का समय था उस समय। तो ये आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। नेक्स्ट आगे चलते हैं। निम्न में से कौन सा सही सुमेलित है स्तूप और उनके स्थान के संबंध में? मीरपुर खास का स्तूप सिंध पाकिस्तान, जरासंध की बैठक का स्तूप राजगीर बिहार, केसरिया का स्तूप बिहार या फिर सभी। देखिए यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा तीनों स्तूप और उनके जो स्थान यहाँ पर दे रखे हैं ये सभी सही हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा सभी। और यहाँ पर जो ये स्तूप बना हुआ है ये कहाँ पर है? तो ये है बिहार में केसरिया का स्तूप। तो ये आप ध्यान रखिएगा, तीनों आपको ध्यान रखना है कि स्तूप कहाँ कहाँ पर है। आगे चलते हैं। अजंता की गुफाएं कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर कर्नाटक। देखिए करेक्ट आंसर होगा महाराष्ट्र के औरंगाबाद में है अजंता की गुफाएं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार की है। इनका निर्माण प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व से सा, सातवीं शताब्दी के मध्य तक हुआ था। ये आप ध्यान रखिएगा। ये गुफाएं बौद्ध धर्म से संबंधित हैं और सर्वप्रथम इन इन गुफाओं की जानकारी किन के द्वारा दी गई थी? तो अठारह सौ चौबीस ईस्वी में जेम्स अलेक्जेंडर ने इन गुफाओं की जानकारी दी थी। तो ये सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है, सभी के बारे में आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। अजंता में कुल कितनी गुफाएं हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, इसमें देखिए टोटल गुफा है उनतीस, तो ये आप ध्यान रखिएगा। देखिए इनमें जो पांच गुफाएं हैं, उनतीस में से पांच गुफाएं क्या है? चैत्य है, और बाकी जितने भी गुफाएं हैं वो क्या है? विहार। चैत्य क्या है? जो पूजा स्थल थे बौद्ध भिक्षुओं के, उनको कहा जाता था चैत्य, और उनके रहने के स्थान को कहा जाता था विहार। तो पांच गुफाएं चैत्य थी, गुफा संख्या नौ, दस, उन्नीस, छब्बीस और उनतीस।
छह गुफाएं हीनयान शाखा से संबंधित है, शेष महायान शाखा से संबंधित हैं। तो ये छह गुफाएं कौन सी है जो हीनयान शाखा से संबंधित थी? आठ, नौ, दस, बारह, तेरह और पंद्रह। तो इनके बारे में आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। अजंता की गुफा संख्या सोलह के संबंध में असत्य कथन यहाँ पर कौन सा है वो बताना है। इसमें मरणासन राजकुमारी का चित्र है। उपदेश सुनते हुए भक्तगणों का यहाँ पर चित्रण किया हुआ है। महात्मा बुद्ध के गृह त्याग का मार्मिक चित्रण किया गया है। भगवान विष्णु के दस अवतारों का की मूर्तियां इसमें बनी हुई है। तो कौन सा यहाँ पर असत्य कथन है वो बताना है। देखिए अजंता की गुफाओं के संबंध में असत्य कथन है ऑप्शन नंबर फोर्थ, ये गलत है। बाकी ऊपर के तीनों कथन गुफा संख्या सोलह के संबंध में सत्य है। इनके अलावा गुफा संख्या सोलह के अंतर्गत हमें क्या क्या मिलता है तो ये भी मिलते हैं, इनके बारे में आप ध्यान रखिएगा। गौतम बुद्ध की प्रलंब पाद मूर्ति, इसके अलावा महात्मा बुद्ध के वैराग्य उत्पन्न होने के चार दृश्य और सुजाता की खीर, तो ये सभी उत्कीर्ण किए हुए मिलते हैं हमें गुफा संख्या सोलह में। तो ये आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। अजंता की किस गुफा को चित्रशाला या फिर राशि चक्र या फिर रंगशाला भी कहा जाता है? गुफा पंद्रह, गुफा सोलह, गुफा सत्रह या फिर गुफा अठारह। तो देखिए गुफा संख्या सत्रह को कहा जाता है चित्रशाला या फिर राशि चक्र या फिर रंगशाला। तो ये आप ध्यान रखिएगा। इनमें किन किन का अंकन है तो माता शिशु का चित्रण इसमें के अंतर्गत किया हुआ है। माता कौन है तो यशोधरा और शिशु राहुल, यानी महात्मा बुद्ध की पत्नी और उनका पुत्र। बुद्ध के गृह त्याग का चित्रण भी इस गुफा संख्या सत्रह में है। राहुल समर्पण का चित्रण और महाहंस जातक कथा का चित्रण इसके अंतर्गत है। तो ये सारे फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। बाघ की गुफाएं किस राज्य में है? छत्तीसगढ़, झारखंड, महाराष्ट्र या फिर मध्य प्रदेश। देखिए करेक्ट आंसर होगा बाघ की गुफाएं मध्य प्रदेश के अंतर्गत। मध्य प्रदेश में भी कहाँ पर, तो मध्य प्रदेश में धार, जो कि शायद इसका यहाँ पर मध्य प्रदेश का एक जिला है, वहाँ पर धार में। इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? अठारह सौ अठारह ईस्वी में लेफ्टिनेंट डेजरफील्ड ने बाघ की गुफाओं की खोज की थी। तो ये आप ध्यान रखिएगा। और इसका निर्माण काल माना जाता है पाँचवीं से लगाकर छठवीं शताब्दी, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है बाघ की गुफाएं जो कि मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के धार में। बाघ की गुफाओं में कुल कितनी गुफाएं हैं? चार, पाँच, नौ, दस। तो देखिए कुल गुफाएं हैं बाघ में नौ, तो बाघ की टोटल नौ गुफाएं, ये आप ध्यान रखिएगा। और इन नौ गुफाओं में भी केवल पांच गुफाएं खोदकर निकाली गई है, बाकी शेष में सभी मिट्टी दबी हुई है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं। बाघ की गुफा संख्या और नाम के संबंध में सही सुमेलित नहीं है। तो देखिए गुफा संख्या एक का नाम है ग्रह गुफा, गुफा संख्या दो का नाम है पंच पांडव की गुफा, संख्या तीन का नाम है हाथीखाना, गुफा संख्या चार का नाम है रंग महल और गुफा संख्या पाँच का नाम है रंग विहार। इनमें से यहाँ पर कौन सा सही सुमेलित नहीं है वो बताना है। देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फिफ्थ, ये सही नहीं है। जो गुफा संख्या पाँच है उसका नाम क्या है? उसका नाम है पाठशाला। और यहाँ पर क्या दे रखा है? यहाँ पर दे रखा है रंग विहार, जो कि गलत है। गुफा संख्या पाँच का नाम है पाठशाला, आप ध्यान रखिएगा। बाकी जो भी है इनका नाम भी आप ध्यान रखिएगा कि गुफा संख्या एक, दो, तीन और चार का क्या नाम है। आगे चलते हैं। उदयगिरी की गुफाएं किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर बिहार। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा मध्य प्रदेश में है उदयगिरी की गुफाएं। और मध्य प्रदेश में भी कहाँ पर? तो विदिशा, मध्य प्रदेश। तो ये आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर बीस गुफाओं का निर्माण चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में हुआ था, ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। चंद्रगुप्त द्वितीय के विदेश सचिव वीरसेन के द्वारा निर्मित गुफा किस नाम से जानी जाती है? तवा गुफा के नाम से जानी जाती है। ये फैक्ट शायद एक दो एग्जाम आया हुआ है, तो आप ये ध्यान रखिएगा ये फैक्ट। उदयगिरी की गुफाओं से संबंधित मैंने एक यहाँ पर ये फोटो लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। और देखिए एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ कि आपको कितना याद है और कितना याद नहीं है। जो दशावतार मंदिर है, देवगढ़ का दशावतार मंदिर, वो किस राज्य में है? आपके सामने ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान या फिर हिमाचल प्रदेश। तो आपको कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताना है कि देवगढ़ का दशावतार का मंदिर किस राज्य में है। और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, आपको हमेशा हेल्प मिलती रहेगी आपके एग्जाम से संबंधित। और जो भी ऑथेंटिक मैटर है वो मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो आप इससे बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। और मैं आपसे इतना ही कहूँगा कि अपनी स्टडी में और आपको किसी भी प्रकार की कमी नहीं रखनी है। अगर आप कमी नहीं रखेंगे तो आपका चयन ज़रूर होगा। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही है, धन्यवाद।